नमस्कार, मैं हूं पंकज कुमार और आज Raj shashtra में बात करेंगे कि क्या चिराग पासवान के लिए एनडीए के दरवाजे बंद हो गए हैं, क्या bjp भी जेडीयू की तरह उन्हें महज एक स्पॉइलर मानने लगी है। जी हां, ये सवाल इसलिए उठ खड़ा हुआ है क्योंकि शीतकालीन सत्र से ठीक पहले एनडीए का न्योता चिराग पासवान को जरूर गया था, लेकिन जेडीयू के कड़े आपत्ति दर्ज कराने के बाद bjp ने उन्हें एनडीए की मीटिंग में आने से मना कर दिया। अब सवाल उत्पन्न ये होता है कि क्या एनडीए के लिए चिराग पासवान के दरवाजे बंद हो गए। मैं आपको ये बताऊं कि मेरी बात यानी कि TV9 की बात जेडीयू के एक बड़े नेता से आज सुबह हुई और जेडीयू के एक बड़े नेता ने मुझे ये बताया कि जेडीयू के तरफ से साफ ये आ, कह दिया गया bjp के बड़े नेताओं को कि अगर चिराग पासवान एनडीए की मीटिंग में आते हैं तो जेडीयू उसमें शिरकत नहीं करेगा। दरअसल ये मीटिंग होना था और उसमें एनडीए के तमाम घटक दल को आ, को उस मीटिंग से जुड़ना था और इस बाबत चिराग पासवान को इसमें बुलाया गया था, लेकिन जैसे ही जेडीयू ने कड़ी आपत्ति दर्ज की और उसके बाद जो संसदीय कार्य मंत्री हैं उन्होंने चिराग पासवान को ये कह डाला कि आपको आप इस मीटिंग में उपस्थित मत होइए। हालांकि एलजेपी के तरफ से ये दलील दिया गया कि चिराग की तबीयत ठीक नहीं थी और इसीलिए चिराग इसमें शिरकत नहीं कर पाए, लेकिन ये अब आईने की तरह साफ है कि अगर चिराग पासवान इस मीटिंग में नहीं आए थे तो एलजेपी के बाकी सीनियर नेता ने इस मीटिंग को ज्वाइन क्यों नहीं किया। जाहिर तौर पर अब ये बातें साफ तौर पे साफ भी आने लग होने लगी है कि जेडीयू के कड़े आपत्ति दर्ज करने के बाद ही एलजेपी जो है एनडीए के मीटिंग में नहीं आ पाई। अब मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि अब जेडीयू जो है उसका साफ ये मानना है कि वो एलजेपी से आर पार के मूड में है। अगर एनडीए में किसी भी तरीके से एलजेपी को लिया जाता है तो जेडीयू उस पर आपत्ति दर्ज करेगी और जिस तरह से बिहार में एनडीए की सरकार है जिसमें जेडीयू और bjp के एमएलए शामिल हैं, तो जाहिर तौर पर इसको देखते हुए bjp के लिए बड़ी मुश्किल होगी कि वो एलजेपी को किस तरह से एनडीए में अकोमोडेट करती है। वैसे मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि एलजेपी को 25 लाख लोगों ने वोट दिया था और एलजेपी ने ये कहा कि भले ही उसको एक सीट जो कि मटिहानी विधानसभा में मिला हो, लेकिन 25 लाख मतदाताओं ने उस पर भरोसा जताया है। पर एलजेपी लगातार जो जेडीयू का विरोध करती रही थी चुनाव में और चुनाव के बाद भी कानून व्यवस्था जैसे मुद्दों पर चुनाव चिराग पासवान ने साफ तौर पर nitish Kumar को घेरा था। तो इससे साफ जाहिर होता है कि चिराग पासवान चुनाव के बाद भी किसी तरह से जो जेडीयू के नेता हैं उनके साथ मांडावली करने के लिए तैयार नहीं है, किसी तरह से उनके साथ फिर से जुड़ने के लिए तैयार नहीं है। दोनों के बीच रिश्ते बहुत तल्ख हो गए हैं और सूत्र ये भी बताते हैं कि जेडीयू ये ठान चुकी है कि एलजेपी को पूरी तरह से बिहार के राजनीतिक मानचित्र से उसका सफाया कर देना है। तो जाहिर तौर पर जो एनडीए के दो इंपॉर्टेंट घटक दल हैं उनके बीच में रस्सा कसी के बीच bjp परेशान हो रही है। अगर एलजेपी के एक नेता की बात करें तो उनका साफ तौर पर कहना है कि bjp के लिए 25 लाख मतदाताओं को नज़रअंदाज करना मुश्किल होगा, लेकिन हाल के दिनों में जिस तरह से राज्यसभा की सीट जो कि एलजेपी एक्सेप्ट एक्सपेक्ट कर रही थी कि ram vilash paswan जी के गुजरने के बाद ये सीट उनके खाते में जाएगी, लेकिन एलजेपी को ये सीट नहीं मिली और दोबारा जो एनडीए की मीटिंग हुई उसमें चिराग पासवान को बुलाया नहीं गया। तो जाहिर तौर पर इससे एलजेपी पार्टी जो है वो सख्ते में है। तो जेडीयू के नेता इस बात को भी सामने रख रहे हैं bjp के नेताओं के सामने कि चिराग पासवान की भूमिका स्पॉइलर की कैसे रही है। उसमें उनका ये कहना है कि जब तेजस्वी यादव चुनाव लड़ रहे थे और वहां पे उनके विरोध में जो bjp के कैंडिडेट थे, एलजेपी ने भी अपना एक कैंडिडेट उतारा जो कि एक राजपूत जाति से थे, जाहिर तौर पर राजपूत के वोटों का बंटवारा हो सके और तेजस्वी यादव आसानी से जीत सके। तो ऐसा चिराग पासवान ने इसलिए किया था ताकि पोस्ट पोल अलायंस, अगर तेजस्वी यादव चुनाव जीतते हैं तो उनके साथ पोस्ट पोल अलायंस किया जा सकता है। एक विकल्प चिराग पासवान ने खोल करके रखा था, इसलिए चिराग पासवान का चेहरा अब सबके सामने है। चिराग पासवान की भूमिका बिहार की राजनीति में स्पॉइलर से ज़्यादा कुछ भी नहीं है और जेडीयू के बड़े नेता चिराग पासवान को महज एक स्पॉइलर मानते हैं। और उनका साफ तौर पर जब राष्ट्रीय अधिवेशन हुआ जेडीयू का तो इस ये बात साफ तौर पर निकल करके सामने आया कि bjp के वोटर्स ने जेडीयू को वोट नहीं किया और bjp के बड़े नेताओं ने एलजेपी को क्रिटिसाइज नहीं किया और इसी तरह से जनता में, मतदाताओं में भ्रम की स्थिति रही और इस वजह से जेडीयू तीसरी पार्टी रही है। तो जिस तरह से एलजेपी ने जेडीयू को नुकसान पहुंचाया है, इसलिए एलजेपी का एनडीए गठबंधन में बने रहने का कोई औचित्य नहीं है। तो जाहिर तौर पर अब ये देखना दिलचस्प होगा कि bjp एलजेपी को लेकर के क्या साफ रुख अख्तियार कर पाती है। जी धन्यवाद। पंकज कुमार।